नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर अचारे जीतू सिंग, इजी ट्रिक, इजी ट्रीटमेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में, स्वस्त रहना या फिर स्वस्त रखना हमारी पहली जिम्यदारी है, हमारी फर्स्ट प्रियोरेटी है कि हम स्वस्त रहे, जब हम स् कारे को बहुत आसानी से कर लेते हैं, बड़ी-बड़ी समस्याओं को भी हम बहुत आसानी से जेल लेते हैं, उससे निकल जाते हैं, तो ऐसे में स्वस्त रहना सर्वों पर ही है, जयदा तर लोगों को गुटनों में दर्द रहता है, आजकल वरकिंग स्टाइल ऐसा हो गया घर में भी देखें तो नीचे जमीन पर बहुत कम लोग बैठते हैं और तो और सारा दिन कुर्सी के ओपर वर्क करना यानि टांगे आपकी हमीशा नीचे की तरफ लटकी रहती हैं तो ऐसे में डेफिनेटली स्वभा भी कहें कि घुटनों में दर्द होना वाक की तरफ हम ध् पूड यह भी ध्यान नहीं देते हैं बस भागते जा रहे हैं काम करते जा रहे हैं और साथ के साथ अपनी सेहत को दाव पर लगाते जा रहे हैं घुटनों का दर्द जिस व्यक्ति को होता है तो जीना तो महाल हो जाता है उसके लिए चलना फिरना उठना बैठना आना जान सब कुछ मुश्किल में पड़ जाता है घुटनों का दर्द कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके घुटनों के दर्द में ऑपरेशन तक बता दिये जाते हैं तो बहुत ज़ादा अगर आपके घुटनों में दर्द रह रहा है आपको लगता है कि सीवेर प्रॉलम भी हो रही एसे एक तो दिन में किसी भी समय पांच मिनट के लिए आपने जमीन पर लेटना है और आपने दिवार का सहारा लेते हुए अपनी दोनों टांगों को बिल्कुल दिवार के साथ सटा देना है यानि आपकी दिवार के साथ उपर सहारा लेते हुए टांगे उपर कर देना है और खुद आपने जमीन पर लेटना है, सीधी, स्ट्रेट जमीन, आप कुछ बिचाना चाहते हैं, नीचे बिचा सकते हैं, कुछ पतला सा आसन बिचा सकते हैं, लेकिन बहुत बड़ा गद्दा डाल करके, जैसे हम बड़ा मैटर्स डाल करके, वैसे नहीं लेटना है, स्ट्र करनी है मात्र कुछ महीनों के अंदर ही यकीन मानिए आपके घुटनों का दर्द एक दम ठीक हो जाएगा तो देखा आपने कुछ भी नहीं किया हींग लगे नाफटकरी रंग भी चोखा हुए वह वाला हिसाब है कि कुछ भी नहीं लगाया आपने कोई चीज़ें नहीं सामा से बाहर निकल सकते हैं बड़े हेल्थ इशू से भी बाहर निकल सकते हैं आप इस सुपाई को करके देखिए यकीन मानिए आपके घुटनों का दर्द चूमंतर हो जाएगा खुश रहें स्वस्त रहें पॉजटिव रहें नमस्का लोग